तो दोस्तों यार हद हो गई स्कूल साथियों को लेकर के। मेरे ख्याल से कुछ स्कूल साथियों को ये स्कूल की लाइन है वो छोड़ देनी चाहिए, क्योंकि आप इसके काबिल नहीं हो। कुछ ऐसी ही बातें आज मैं आपके सामने शेयर करने जा रहा हूं। हो सकता है कि इन बातों से आपको बुरा लग जाए। अगर बुरा लग रहा है तो लगने दीजिएगा, मुझे इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। लेकिन ये वीडियो देखने के बाद इस वीडियो के माध्यम से आपको कुछ ना कुछ सीखने का वो जरूर मिलेगा। वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, वीडियो दो चार मिनट की है। देखिए दोस्तों, आपको पता है कि मैं वीडियो के माध्यम से स्कूल से रिलेटेड हर एक जानकारी समय के साथ वो आपको देता रहता हूं। और इस दौरान काफी सारे स्कूल साथियों के सामने स्कूल को लेकर के कई तरह की समस्याएं आ जाती हैं। उन समस्याओं के समाधान को लेकर भी मैं वीडियो वो बनाता रहता हूं। और हर बार उनको ये बोलता हूं, अगर आपकी स्कूल की बड़ी समस्या है और आप इस समस्या का समाधान नहीं कर पा रहे हो तो संबंधित जो समस्या है आप मुझे मेल के जरिए भेजिएगा। आपकी जो समस्या है संबंधित डिपार्टमेंट को पहुंचाई जाएगी और समस्या का समाधान वो करवा लिया जाएगा। तो ऐसे में काफी सारे जो स्कूल साथी हैं मुझे कई तरह की मेल भेजते रहते हैं और उनकी समस्या का समाधान मैं करवाता भी रहता हूं। अब देखिए बात मुद्दे की ये दोस्तों, इन दिनों में आपको पता है कि अपने psp portal पर एसआर को लेके समस्या आ रही है, क्योंकि एक नई जो अपडेट आया था जिसके बारे में मैंने वीडियो के माध्यम से जानकारी दी थी। अगर एसआर को लेके किसी प्रकार की समस्या आ गई है, एसआर अपडेट नहीं हो पा रहा है, तो संबंधित समस्या को अपने लेटर हेड पे लिख के आप मुझे मेल कीजिएगा, आपकी समस्या का समाधान वो करवा दिया जाएगा। तो इस दौरान काफी सारे स्कूल साथियों ने मुझे मेल भी की है और काफी सारे स्कूल साथियों की समस्या का समाधान है संबंधित डिपार्टमेंट को भेज के मैंने करवा भी दिया। अब जिन साथियों को एसआर को लेकर समस्या का समाधान हो गया वो साथी तो इस वीडियो के नीचे जरूर कमेंट कीजिएगा ताकि और भी साथियों को पता चले कि उनकी समस्या का समाधान हो गया। अब देखिए बात ऐसी है दोस्तों, जो मैंने वीडियो बनाया था एसआर को लेकर के कि अगर आपके सामने ये समस्या आ रही है तो आपको इस तरह से एक लेटर लिखना है। अब काफी सारे जो स्कूल साथी मुझे बार-बार मेल कर रहे हैं, अब इसमें मेरा भी टाइम खराब हो रहा है और आपका भी टाइम खराब हो रहा है। वो इसलिए हो रहा है क्योंकि वो लेटर ही कुछ ऐसे लिख रहे हैं, क्योंकि जब भी अपन कोई एप्लीकेशन प्रार्थना पत्र लिखते हैं संबंधित अधिकारी को या संबंधित डिपार्टमेंट को, तो उसका एक तरीका होता है और लेटर के अंदर हमें समस्या समस्या है वो बतानी होती है ताकि अगला वो समझ जाए। अब जो स्कूल साथी हैं जो मुझे लेटर लिख रहे हैं, मुझे खुद ही नहीं समझ में आ रहे हैं कि आखिरकार इनके समस्या क्या है, गलती क्या हो गई और करवाना क्या है, अपडेट है। अब काफी सारे ऐसे स्कूल साथी हैं जो स्कूल के प्रिंसिपल भी हैं, डायरेक्टर भी हैं, टीचर भी हैं, ये बोलते हैं कि हम पिछले पंद्रह सालों से काम कर रहे हैं, तो यार हद हो गई। अगर आप पिछले पंद्रह सालों से काम कर रहे हो, अगर आपको लेटर नहीं लिखना आता है तो मेरे ख्याल से आपको स्कूल की लाइन वो छोड़ देनी चाहिए, क्योंकि आपसे तो अच्छा एक अच्छा पांचवी का जो स्टूडेंट है इतना अच्छा लेटर या एप्लीकेशन लिख सकता है, अपनी समस्या को दूसरे तक वो पहुंचा सकता है।
आगे मैं आपको मेल का प्रूफ है वो भी दिखाऊंगा, तो आप खुद अंदाजा लगा पाओगे यार किस तरह के लोग हैं एप्लीकेशन लिखते हैं। अब देखिए एक ही समस्या के लिए मुझे 10-10 बार रिप्लाई, 15-15 बार रिप्लाई करना पड़ता है। अगर मैं रिप्लाई नहीं करता हूं तो ये बोलते हैं कि राजगुरु जी आप तो फालतू में वीडियो के माध्यम से ये बोलते हो कि आप मुझे मेल कीजिएगा और आप तो मेल का रिप्लाई ही नहीं करते हो, इसलिए मैं ये वीडियो बना रहा हूं। चलिए एक बार मैं आपको वो मेल दिखा देता हूं किसी साथी की, फिर आपको पता लग जाएगा। तो देखिए दोस्तों, मैंने यहाँ पे मेल को ओपन किया है। काफ़ी सारे दोस्तों ने यहाँ पे मेल कर रखी है, कुछ का तो मैंने रिप्लाई दे दिया, अभी कुछ का देना बाकी है। और एक साथी ने यहाँ पे देखिए मेल किया है, मैं इसको यहाँ पे ओपन कर लेता हूँ। और देखिए इन्होंने कुछ इस तरह से लिखा है, मैं आपको यहाँ पे जूम करके वो दिखाता हूँ। और लिखा है कि सेवा में पोर्टल प्रभारी और विषय में ऑनलाइन एसआर रजिस्टर अपडेट करने में समस्या हेतु श्रीमान विनय नंबर निवेदन है कि इस वर्ष ऑनलाइन नवीन छात्रों को जोड़ने के लिए पोर्टल पर जो अपडेट आया था उसको हमें जानकारी नहीं थी। इस वर्ष के नए छात्रों को जोड़ रहे थे, इस समय गलती से गत वर्ष का एसआर जोड़ दिया गया, जिसके कारण अब हमने नवीन बच्चों को जोड़ने में काफ़ी समस्या आ रही है। आपसे निवेदन है कि आप हमें इसका समाधान बताइए, उपाय जल्द से जल्द हमारी समस्या निवारण करें, क्योंकि हमें आरटी के तहत बच्चों का एडमिशन करने में भी समस्या आ रही है। तो देखिए कुछ इस तरह से यहाँ पे मेल में लिखा है या एप्लीकेशन में लिखा है। अब देखिए यहाँ पर मैं तो कुछ समझ नहीं पाया हूँ, आपके क्या समझ में आ रहा है तो आप कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएगा। तो देखिए क्या तो समस्या है वो नहीं समझ पा रहे हैं, और उस समस्या का निवारण क्या करना चाहिए वो भी नहीं बताया है, ना यहाँ पे स्कूल की मोहर है ना कुछ और है। तो देखिए कुछ इस तरह की जो मेल है वो हमारे पास आ रही हैं। इसके अलावा और भी साथियों की मेल है, मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ। एक साथी की इस तरह से एप्लीकेशन हमारे पास आई है। अब देखिए यहाँ पे इन्होंने लिखा है एसआर के बारे में कि हमारे यहाँ पे ये एसआर चल रहे हैं। तो दोस्तों मैंने जैसा कि वीडियो में आपको बताया था, आप वीडियो को पॉज करके एप्लीकेशन वो पढ़ लीजिएगा। तो देखिए मैंने वीडियो में बताया था कि केवल एक ही एसआर है, वो आप यहाँ पे उसकी एंट्री कर सकते हो। दो एसआर हैं तो उसको एक आप बंद कर दीजिएगा, लेकिन वो मेरी बात को ही फॉलो नहीं कर रहे हैं, तो ऐसे में काफी समय है यहाँ पे खराब हो रहा है। और इसके अलावा भी दोस्तों काफी सारी ऐसे मेल आए हैं। अब देखो मेल का रिप्लाई करते करते तो यार मैं भी थक गया हूँ, क्योंकि यार एक ही मेल का मुझे कई बार जवाब वो देना पड़ता है, लेकिन फिर भी हमारे साथी वो समझ नहीं पा रहे हैं। तो देखा दोस्तों कुछ इस तरह की मेल मेरे पास आ रहे हैं। हालांकि यहाँ पर किसी भी स्कूल साथी को ठेस पहुंचाना मेरा कोई भी उद्देश्य नहीं है, मेरा केवल एक ही उद्देश्य है कि आप सही तरीके से और सही काम करो। अब ये समस्या क्यों आती है वो भी मैं आपको बता देता हूं। देखिए समस्या इसलिए आती है क्योंकि वो हमारी वीडियो को पूरा कंप्लीट नहीं देखते हैं, वीडियो को स्किप कर देते हैं बीच में, बस वीडियो का शुरू का पार्ट देख लिया, अब आगे वो क्या बोलने वाला है उसको नहीं सुनते हैं, केवल बस सीधा मेल करते हैं कि राजगुरु जी ने बोल दिया यार मुझे मेल कर दो, बस हमने मेल कर दिया। तो देखिए समस्या इसलिए आती है। तो मैं आपको यहाँ पे कहना चाहूंगा, देखिए हमारी हर एक वीडियो आपके लिए इंपॉर्टेंट होती है। हाँ इतना जरूर है, मेरी जो वीडियो है लगभग लंबी हुआ करती है, 10 से लेके 15 मिनट की वीडियो हुआ करती है। तो ऐसे में शायद आपके पास टाइम होगा या नहीं होगा तो वो तो मैं नहीं जानता, लेकिन अगर आपके सामने समस्या आ रही है, समस्या का समाधान अगर आप करवाना चाहते हो तो भैया वीडियो को तो कंप्लीट देखना पड़ेगा।
और आगे से अगर इस तरह की कोई भी साथी मेल करेगा तो भैया उस मेल का मैं कभी भी है वो रिप्लाई नहीं करूंगा, क्योंकि इसमें मेरा भी टाइम खराब होता है और आपका भी टाइम खराब होता है। एक मेल का यार कई बार मैं रिप्लाई देता हूं तो यार दूसरे साथियों की मैं हेल्प है वो कैसे करूंगा। तो आगे से इस बात को आपको ध्यान रखना है, जब भी आप मेल लिखो तो मेल या फिर अपने लेटर हेड पे जो भी समस्या लिखो वो सुस्पष्ट तरीके से अपनी समस्या लिखो, ताकि यार मैं भी समझूं और संबंधित डिपार्टमेंट के जो साथी हैं उनको भी मैं समझा सकूं। क्योंकि आपकी जो समस्या है वो आपको कॉल नहीं करते हैं, क्योंकि जब वो कंफ्यूज हो जाते हैं तो वो मेरे पास कॉल करते हैं कि यार राजगुरु जी ये क्या है बताओ तो सही। अब मैं नहीं बताऊं तो यार फिर वो ये सोचेंगे तो यार आप तो हमारा फालतू में टाइम है वो खराब कर रहे हो। तो शायद आप समझ गए होंगे। बाकी इस वीडियो के माध्यम से किसी भी साथी को ठेस पहुंचाना मेरा कोई भी उद्देश्य नहीं है। अगर किसी भी साथी को बुरा लगा तो मैं हाथ जोड़ के आपसे माफी चाहता हूं। केवल मेरा एक ही उद्देश्य है कि आप सही तरीके से काम सीखो, क्योंकि जब तक आप काम नहीं सीखोगे तो भैया मार्केट में आपकी कोई भी वैल्यू नहीं होगी। अगर वीडियो जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो यार इस वीडियो को लाइक वो जरूर करना और वीडियो को ज्यादा से ज्यादा अपने दोस्तों में वो शेयर कर देना। तो मिलते हैं फ्रेंड्स अगली एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।